Hello everyone, welcome back to my youtube channel. Episode के स्टार्टिंग में हम उसी सीन को देखते हैं जहां हेना यूल के कपड़े पहनकर घर से जा रही होती है। तभी जीन उससे यूल समझकर बुलाता है और उसके पास जाता है और कहता है, वापस आते समय आइसक्रीम लेकर आना। और जीन बाथरूम में चला जाता है और हेना भी वहां से चली जाती है। उसके बाद हम यूल को देखते हैं, वो हेना यानी डॉग को ढूंढ रहा होता है। तभी जीन बाहर आकर उसे देखकर शॉक होता है और उससे पूछता है, तुम यहाँ क्या कर रहे हो, तुम तो अभी बाहर गए थे। तब यूल उससे पूछता है, क्या आपने कोको को कहीं देखा है? तब जीन मना करता है। तब यूल कहता है, जुनसियो आकर उसे ले गया होगा और वो अपने रूम में चला जाता है। उसके बाद हम हेना को घर में देखते हैं जहां उसे जीन का मैसेज आता है, क्या तुम आज मेरे साथ लंच करना चाहती हो? उसके बाद हम जीन और हेना को रेस्टोरेंट में देखते हैं जहां जीन उससे कहता है, तुमने मेरी बहुत हेल्प की है जीओन के केस और डॉग के दर्द दोनों ही बातों में। वहीं हेना उससे पूछती है, तुम कितने बजे सोते हो रात को? तो जीन कहता है, ग्यारह बजे तक, और कभी-कभी तो मैं सुबह तक जगा रहता हूँ क्लास के मटेरियल तैयार करने के लिए। ये सुनकर हेना चिल्लाकर कहती है, तुम ये नहीं कर सकते हो। और बाद में शांत होकर कहती है, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए, तुम्हें जल्दी सोना चाहिए अपने हेल्थ के लिए। और वो पूछती है, तुम अपना रूम बंद करके तो नहीं सोते हो ना? तब जीन कहता है, इन दिनों मैं कोको के वजह से बंद करके सो रहा हूँ। तब हेना पूछती है, क्यों? तब जीन कहता है, सेफ्टी के लिए। तब हेना कहती है, तुम्हें कोको के साथ फ्रेंडली होने का कोशिश करना चाहिए। तब जीन कहता है, वो क्यूट है। तब हेना पूछती है, क्या तुमने उसे देखा है? तो जीन हाँ कहता है। ये सुनकर हेना बहुत खुश होती है और वो हंसने लगती है। उसके बाद हम स्कूल का सीन देखते हैं जहाँ एक न्यू ट्रांसफर स्टूडेंट आई होती है जिसका नाम जिया है। वहीं वो एक सैमन होती है और स्कूल के सभी स्टूडेंट उससे अपना पास दिखाने के लिए लाइन बनाया होता है। जिया वही होती है जिसे पास में हमने जीन और हेना के साथ देखा था। वहीं वो एक लड़की का पास बताती है। तब वो लड़की उससे पैसा देने लगती है जिसके लिए जिया मना करती है। तब वो लड़की उसे चॉकलेट देती है। उसके बाद सभी लोग अपने सीट में बैठ जाते हैं। तभी यूल जिया के पास आकर उससे एक चॉकलेट ले लेता है। तब जिया यूल से कहने लगती है, तुम्हें बहुत जल्दी एक जगह पर लेकर जाया जाएगा। तब यूल पूछता है, कहाँ?
तब जिया कहती है एक टफ सिचुएशन में जहाँ तुम नी डाउन होंगे और तुम आजकल एक डॉग से मिल रहे हो जिसकी एक स्टोरी है। ये सुनकर यूल शॉक होता है। उसके बाद हम जीन और बोग्यम को देखते हैं। तभी जीन को जुनसियो देखता है और वो उससे कहता है, कोको सोते समय बहुत खराटे मारती है। तब जुनसियो कहता है, मुझे तो इसके बारे में पता ही नहीं था, और वो वहाँ से चला जाता है। तब बोग्यम जीन से पूछता है, कोको कौन है? तब जीन कहता है, कोको जुनसियो का डॉग है जिसने मुझे लास्ट टाइम हेल्प की थी। उसके बाद हम यूल और हेना को देखते हैं, जहां हेना यूल को जूस देती है और कहती है कल स्कूल ट्रिप है इसलिए हमारे पास आज का रात ही बचा है। उसके बाद हम रात का सीन देखते हैं जहां यूल सोया हुआ होता है और हेना उसे उठा रही होती है, लेकिन वो नहीं उठता है। तब हेना खुद ही बाहर जाती है। वहीं जीन अभी तक नहीं सोया होता है और हेना जीन को देखकर मन में सोचती है, क्या इसे अभी भी डॉग से डर तो नहीं लगता है ना? मैंने इसे ट्रेन किया था। और वो जीन की तरफ जाने लगती है। बाद में वो उसके सामने अजीब अजीब हरकतें करने लगती है। तो जीन उठकर उसकी तरफ जाता है। वहीं वो उसे टच करने वाला ही था, तभी बोग्यम उसके घर में आ जाता है और वो जीन से कहता है, आज मैं तुम्हारे घर में ही रहूँगा। वहीं हम यूल को देखते हैं, उससे यूना का कॉल आ रहा होता है, लेकिन यूल नींद में होता है, जिससे यूना खुद ही पासवर्ड खोलकर अंदर जाती है हेना को लेने के लिए। वहीं जब यूना उसे लेकर जा रही होती है तब बोग्यम उसे रोक लेता है और उससे पूछता है, क्या तुम डॉग की चोरी कर रही हो? तब यूना कहती है, मैं डॉग की ओनर हूँ। तब बोग्यम कहता है, क्या तुम जुनसियो के बहन हो? तब यूना हाँ कहती है। तब बोग्यम उससे कहता है, कोको का ख्याल रखना क्योंकि इस दुनिया में बहुत सारे डॉग हैं लेकिन कोको एक ही है और लोग अपने खोए हुए डॉग को ढूंढने के लिए कुछ भी करते हैं और डॉग इंसान से कम समय जीते हैं। ये सुनकर यूना डर जाती है और वो वहाँ से चली जाती है। उसके बाद वो ओटेक के साथ वहाँ से घर चली जाती है। वहीं बोग्यम उन्हें जाते हुए बिल्डिंग के ऊपर से देख रहा होता है। नेक्स्ट डे हम यूना और हेना को देखते हैं, जहां हेना स्कूल ट्रिप के लिए पैकिंग कर रही होती है। तब यूना उसे अपना ख्याल और केयरफुल रहने कहती है। उसके बाद सभी स्टूडेंट और टीचर ट्रिप वाले जगह में पहुंच जाते हैं।
वहीं हेना सबसे छुपते हुए रिसेप्शनिस्ट से एक रूम के लिए पूछ रही होती है एक्स्ट्रा, लेकिन उसे एक्स्ट्रा रूम नहीं मिलता है। तभी उसके पास यूल आता है और वो उसे अपने पास बुलाता है। उसके बाद हम देखते हैं यूल हेना के लिए डॉग बनने में रहने के लिए एक छोटा सा घर बना देता है, जिसका सामान वो घर से लेकर आया था। तब हेना उसे इन सब के लिए thank you कहती है। उसके बाद हम देखते हैं सभी लोग एक साथ फोटो क्लिक करते हैं। वहीं हम देखते हैं बोग्यम और जिया एक दूसरे को क्रॉस करके जाते हैं, लेकिन यहाँ वो दोनों एक दूसरे को नहीं देख पाते हैं। उसके बाद हम रात का सीन देखते हैं जहाँ हेना जगी होती है। वहीं उसके रूम में युंगसाई और श्योंग भी होते हैं। वो दोनों सोए हुए होते हैं। तब हेना छुपते हुए बाहर जाने लगती है। तभी युंगसाई उठ जाती है और उससे पूछती है, तुम कहाँ जा रही हो? तब हेना बहाना बनाती है, मैं वॉशरूम गई थी, और वो फिर से बेड में चली जाती है। उसके बाद हम जीन को देखते हैं, वो डॉग के ऊपर बुक पढ़ रहा होता है। यहाँ जीन का नाइट ड्यूटी होता है। तभी उसके पास युंगसाई आती है और वो कहती है, मैं तुम्हारे साथ नाइट ड्यूटी करूँगी क्योंकि हेना ने मेरे साथ अपना ड्यूटी चेंज कर लिया है। शायद वो बोग्यम के साथ नाइट ड्यूटी करना चाहती है। तभी जीन को हेना दिखती है, वो कहीं भागते हुए जा रही थे, जिससे जीन यूनसाई से कहता है, मैं राउंड मारकर आता हूँ, और वो हेना के पीछे जाता है। वहीं उसे हेना नहीं दिखती है, डॉग दिखता है, क्योंकि हेना डॉग बन चुकी होती है। वहीं हेना अपने शेल्टर के अंदर चली जाती है। उसके बाद नेक्स्ट मॉर्निंग जब वो इंसान बन जाती है तब वो फिर से रूम में जाकर सो जाती है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं सभी स्टूडेंट्स और टीचर बस में कहीं जा रहे होते हैं। वहीं हम तीन लड़कियों को देखते हैं, वो तीनों प्लान बनाते हैं कि वो तीनों रात को छुपकर नाइट मार्केट जाएंगे घूमने के लिए। उसके बाद हम बोग्यम और जीन को देखते हैं, वो दोनों घूम रहे होते हैं। तब जीन को हेना दिखती है जो श्योंग के साथ एक बेंच में बैठी होती है। हेना सो रही थी। यहाँ हेना के ऊपर धूप आते देखकर जीन उसके पीछे खड़ा हो जाता है, जिससे हेना के ऊपर धूप ना गिरे। वहीं श्योंग हेना को उठाकर कहती है, तुम हर समय सोती क्यों रहती हो, चलो हम बोट राइड करते हैं। और वो जीन और बोग्यम से भी पूछती है, क्या तुम दोनों भी चलोगे? उसके बाद वो चारों बोटिंग के लिए जाते हैं। वहीं जीन हेना के साथ बोट में जाने वाला था, लेकिन श्योंग उसे रोक लेती है और कहती है, तुम मेरे साथ चलोगे। श्योंग ऐसा इसलिए कहती है क्योंकि वो हेना को बोग्यम के साथ अकेले छोड़ना चाहती थी। उसके बाद हम उन चारों को बोटिंग करते हुए देखते हैं।
जहां जीन सियोंग के साथ होता है और हेना बोग्योम के साथ। वहीं जीन हेना को बोग्योम के साथ देखकर जेलस हो रहा होता है और बोग्योम हेना से पूछता है, तुमने अपनी नाइट ड्यूटी युंगसाई के साथ क्यों चेंज किया? क्या तुमने ये मेरे लिए किया क्योंकि तुम मेरे साथ रहना चाहती थी? तो हेना कहती है, ऐसा कोई बात नहीं है। तभी हेना को बोट में कैटरपिलर दिखता है, जिससे डरकर वो चिल्लाने लगती है। हेना को कैटरपिलर से डरते हुए देखकर सभी स्टूडेंट्स हंस रहे होते हैं। उसके बाद हम रात को हेना और युंगसाई को देखते हैं, जहां हेना उसे आज भी नाइट ड्यूटी स्विच करने के लिए पूछती है, लेकिन युंगसाई कहती है मैं आज स्विच नहीं कर सकती हूँ। तब हेना को ही नाइट ड्यूटी करना पड़ता है। वहीं वो सभी गर्ल्स के रूम में जाकर चेक कर रही होती है कि सभी लोग अपने रूम में है कि नहीं। और जब हेना जिया के रूम में जाती है तब जिया उसे देखकर हेना से कहती है, क्या आपने बचपन में एक डॉग को रखा था? क्योंकि मुझे आप में एक डॉग दिख रहा है। तब हेना जिया से कहती है, तुम्हें अभी सो जाना चाहिए। वहीं हेना देखती है उसकी बाकी के तीन रूम में रूम में नहीं है। उन्होंने अपने को सोए हुए दिखाने के लिए अपने बैग के ऊपर ब्लैंकेट रखा होता है। वहीं हम उन तीनों लड़कियों को देखते हैं, वो तीनों मार्केट में गई होती है। हेना उन्हें कॉल कर रही होती है, लेकिन वो उसका कॉल रिसीव नहीं करते हैं। तब वो उन्हें ढूंढने के लिए टैक्सी में जाने लगती है। तभी जीन भी वहां आ जाता है और वो भी हेना के साथ जाता है। उसके बाद वो दोनों मार्केट पहुंच जाते हैं और उन्हें अलग-अलग होकर ढूंढने लगते हैं। वहीं वो तीनों लड़कियों ने हेना और जिन को देख लिया होता है, जिससे वो उनसे छुप जाती है। उसके बाद हेना जिन से मिलती है। तब जीन कहता है, आधी रात होने वाला है, अभी तक हमें वो तीनों नहीं मिले हैं। तब हेना ये सुनकर कहती है, हमें अलग-अलग होकर उन्हें ढूंढना चाहिए, लेकिन जीन इसके लिए मना करता है और कहता है हमें एक साथ उन्हें ढूंढना चाहिए। तब हेना बहाना बनाती है टॉयलेट जाने का और वो वहाँ से भाग जाती है। उसके बाद हम यूल को देखते हैं, वो हेना के डॉग वाले घर के पास जाता है और वहाँ हेना को नहीं देखकर उसे हेना की टेंशन होने लगता है। वहीं हम स्योंग और एक टीचर को देखते हैं, उन्हें भी सब पता चल गया होता है, जिससे मेल टीचर उन तीनों लड़कियों को ढूंढने के लिए जाने लगते हैं। वहीं यूल उनकी बात सुन लेता है कि हेना मार्केट गई है उन्हें ढूंढने के लिए। वहीं जब वो टीचर मार्केट पहुंचते हैं तब उन्हें वो तीनों लड़कियां मिल जाती है, लेकिन वो तीनों लड़कियां सर को देकर वहां से भागने लगती है। तभी उनके सामने जीन आ जाता है, जिससे वो तीनों लड़कियां पकड़ी जाती है। वहीं जीन हेना को कॉल कर रहा होता है, लेकिन तब तक हेना डॉग बन चुकी होती है, जिससे वो कॉल रिसीव नहीं करती है। तब जीन उन टीचर से कहता है, आप इनको लेकर चले जाओ, मैं हेना को ढूंढ के उसके साथ आऊँगा।
उसके बाद जिन हेना को ढूंढने लगता है। तभी उसके पास हेना जो डॉग बन चुकी होती है वो आती है। वहीं हेना मन में कह रही होती है, मुझे उठा लो। लेकिन तभी एक ओल्ड लेडी आकर हेना को उठाकर अपने साथ लेकर चली जाती है। उसके बाद हम देखते हैं उस ओल्ड लेडी ने हेना को अपने घर के बाहर बांध कर रखा होता है। तभी वो ओल्ड लेडी चाकू लेकर बाहर आती है। तब हेना चाकू देकर मन में कहती है, क्या ये मुझे मारने तो नहीं वाली है ना? उसके बाद हम यूल को देखते हैं, वो भी मार्केट पहुंच चुका होता है और वो हेना को ढूंढ रहा था। वहीं उसे हेना का मोबाइल और कपड़ा मिल जाता है। उसके बाद हम हेना को देखते हैं, जब वो ओल्ड लेडी अंदर होती है तब हेना अपने दांत से रस्सी को काट कर वहां से भागने लगती है। ओल्ड लेडी उसे बुला रही होती है, लेकिन हेना उसके पास नहीं जाती है। वहीं हम जिन को देखते हैं, वो हेना को ढूंढ रहा होता है। हेना जब जिन की आवाज़ सुनती है तब वो उसके तरफ जाने लगती है, लेकिन तभी वो पुल के ऊपर से नीचे गिर जाती है, जिससे जिन उसे देख नहीं पाता है और वो वहाँ से चला जाता है। उसके बाद यूल भी वहाँ पहुँच जाता है और वो एक सीटी बजाता है जिसकी आवाज़ सिर्फ डॉग ही सुन पाते हैं और हेना उसकी आवाज़ सुनकर भौंकने लगती है। तब यूल उसे देख लेता है। वहीं यूल हेना के कपड़ों से रस्सी बनाकर नीचे फेंकता है। तब हेना उसे पकड़ के ऊपर आने की कोशिश करती है, लेकिन वो नहीं आ पाती है। तब यूल हेना के कपड़े नीचे फेंक देता है क्योंकि छह बजने वाला था। वहीं यूल पास के एक घर में जाता है रस्सी मांगने के लिए। वहीं हम हेना को देखते हैं, वह इंसान बन चुकी होती है और वो चिल्ला रही होती है कि कोई मेरी हेल्प करो। तभी जीन वहाँ आता है और उसे हेना दिखती है। तब वो हाथ से खींचकर हेना को ऊपर लाता है। वहीं हेना उसके ऊपर गिर जाती है। उसके बाद हम देखते हैं जीन हेना के पैर में पट्टी बांध रहा होता है और वो उससे पूछता है, क्या तुम इतने दूर उन्हें ढूंढने आई थी? तब हेना झूठ में हाँ कहती है। जीन कहता है, मुझे तुम्हारी चिंता हो रही थी। और बाद में जीन हेना को अपने बैग में उठाकर लेकर जाता है। यूल उन्हें जाते हुए देखता है और वो कहता है, मिस हेना अंकल से मिल गई। वहीं हेना को जाते समय रास्ते में एक पोस्टर दिखता है जिसमें डॉग की मिसिंग का न्यूज़ होता है और वो सोचती है, वो ओल्ड लेडी ने मुझे बस अपनी डॉग समझ कर ले लिया था। वहीं जीन हेना से पूछता है, तुमने मेरे साथ वाले नाइट ड्यूटी को यूनशाई के साथ क्यों स्विच किया? क्या ये बोग्यम के वजह से है?
क्या तुम उसके साथ ड्यूटी करना चाहती थी? तब हेना कहती है, ऐसा कुछ नहीं है, मैं बस ड्यूटी करना ही नहीं चाहती थी। और वो जिन से कहती है, मैंने जो एक बार तुमसे कहा था कि मेरी तुम बोग्योम के क्लोज जाने में हेल्प करो, उसकी अभी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अभी मेरे दिल में उसके लिए कोई फीलिंग नहीं है। उसके बाद वो दोनों टैक्सी से उतर रहे थे। तब बोग्योम उन्हें देखकर कहता है, तुम दोनों को अलग होने के लिए एक दूसरे के क्लोज जाना पड़ेगा। तभी उसे जिया दिखती है। वहीं जिया उससे my Lord कहती है और कहती है, तुम यहाँ भी टीचर हो, लेकिन मैंने तुम्हें स्कूल में नहीं देखा था। तब बोग्योम कुछ भी कहे बिना वहाँ से चला जाता है। यहाँ जिया को जॉनसन की मेमोरीज याद थी। उसके बाद हम हेना को उसके रूम में देखते हैं, जहाँ उससे मिलने वही तीनों लड़की आती है और वो उससे माफ़ी मांगती है और एक लड़की कहती है, मैं अपना वॉलेट वहीं भूल कर आ गई हूँ। उसके बाद हम हेना को देखते हैं, वो वॉलेट लेने के लिए मार्केट जाने वाली थी। तभी उसके पास जिन आता है और उससे कहता है, सभी लोग अंदर वेट कर रहे हैं। तब जीना कहती है, मैं मार्केट जा रही हूँ, मेरी एक स्टूडेंट वॉलेट वहीं भूल कर आ गई है, क्या तुम मेरे साथ जाना चाहते हो? उसके बाद हम उन दोनों को मार्केट में देखते हैं, जहाँ हेना वॉलेट ले लेती है। उसके बाद हेना यूल के लिए कैप ले रही थी, जिसे वो जिन के ऊपर पहनाकर ट्राई करती है। वहीं हम एक आदमी को देखते हैं, वो उन दोनों का साथ में फ़ोटो क्लिक कर रहा था। ये आदमी यूना का एक्स बॉयफ्रेंड था। वहीं वो आदमी अपने आप से कहता है, क्या ये आदमी हेना का बॉयफ्रेंड है? क्या उसे पता है कि हेना का एक सीक्रेट है? क्या उसे पता है कि उसकी गर्लफ्रेंड मॉन्स्टर है? यहाँ इस आदमी को पता होता है कि हेना डॉग बन सकती है। उसके बाद हम देखते हैं हेना कॉटन कैंडी लेती है और वो जिन को दिखाकर कहती है, हमें इसे जल्दी खाना चाहिए वरना ये ख़त्म हो जाएगा। तब जीन उसे नहीं दे रहा होता है और वो अपना हाथ ऊपर कर लेता है। तब हेना उससे लेने जाती है और यहाँ वो दोनों एक दूसरे के क्लोज आ जाते हैं और एक दूसरे को देख रहे होते हैं।
और इसी के साथ ये एपिसोड एंड होता है। और आगे क्या होता है जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching the video.